हे गाईज वेलकम बैक टो यूट्यूब चानल आश्यू टॉक्स आज की इस वीडियो में मैं आपको टाटा एलेक्सिस कंपनी की तरफ साही बहुत एच्छी जॉब रोल अपॉर्ट्षी के बारे में बताने वाला हूं जहां पर 2021 और 2022 पासवाट बैच अप्लाए कर सकते हैं यहां पर बीटेक, मेंटेक, MCA, MSC कंड़ेट्स अप्लाए कर सकते हैं तो बहुत एच्छी जॉब रोल अपॉर्ट्षी आप सभी के लिए जिसके बार में हम डीटेल में बात करने वाले eligibility criteria, selection process, how to apply for this job role, apply करके भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, A to Z सभी चीज़ी दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो का इंटत ने जरूर देखे तो definitely उस वीडियो को check out कीजिए, links आपको description में and comment section में मिल जाएंगी, चलिए भीना किस देरी के वीडियो को start करते हैं, तो जैसे के आप देख सकते हो, Tata Alexis, Off-Campus Recruitment, Online Registration 2021 and 2022 batch, तो guys, यह जो job role opportunity 2021 and 2022 batch के लिए होने वाली है, जहाँ पर आप देख सकते हो, Off-Campus Recruitment होने वाली है, जो कि यहाँ पर work in a code engineering design and technology, तो आप core engineering design and technology में work करना चाहते हो, तो यहाँ पर आप apply कर सकते हो definitely, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर multiple locations देखने मिल जाती है, बैंगलोर, ट्रिवें 120 meets online proctor test, तो अगर आप यहाँ इसके लिए eligible हो, तो यहाँ पर आप apply कर दीजे, apply करने के बाद आपकी जो test होने वाली है, उसके लिए आपको 2 hours के आपकी test होने वाली है, जहाँ पर आपको verbal, analytical, coding, MCQs and coding, ठीके, coding, MCQs and coding, इस तरह से आपको यहाँ पर multiple, यहाँ आपको test में part section दिखने मिल जाते है, 120 meets के आपकी test होने वाली है, you will be notified well in advance about the test and interviews, please do check your junk box for mail from adminmetaladonetmercy.com, तो जैसे के आप देख सकते हो, यहाँ आपको यहाँ पर email address दिया गए, इस particular email address जो है, वो आपको test के regarding सभी details आ जाएंगे, तो जैसे के आप देख सकते हो, LGBT criteria में 2021 and 2022 pass out advice apply कर सकते ह आपको कोई भी active backlogs नहीं होना चाहिए and one year से जाधा आपकी gap नहीं होनी चाहिए, यहाँ पर आपको 60% का criteria दिया गया है, मतलब 10th में, 12th में यहाँ आपका graduation में 60% से about होने चाहिए, अब मैं आपको गाईस, इसके बारे में और भी detail में बताने वाला हूँ, अब आपको मैं यहाँ पर कोई भी eligibility criteria नहीं है, आप कोई भी field से pass out हो, कोई भी, यहाँ पर आपने कोई भी year graduation है आपका, 2020, 2021, 2022, कोई भी year से आप pass out होगे हो, तो आप इस opportunity में apply कर सकते हो, यहाँ पर as such कोई भी eligibility criteria नहीं है, अब apply कैसे करना है, simply आपको register for test पे click करना है, आप जैसे इस पे click करते हो, आपके सामने आप देख सकते हो, back end development test, तो यह जो है back end development test के field में आ जाता है, यहाँ पर multiple आपको यहाँ पर test opportunity मिल जाती है, business development, business analytics, associate product management, HR journalist, associate operation test, इस तरह से बहुत सरी opportunities आपको यहाँ देखने मिल जाती है, तो इनमें से आप कोई भी opportunity में जो है apply कर सकते हो, जो भी field में आप interested हो, वहाँ आप apply कर सकते हो, यहाँ पर आपको बस एक test देनी होते हैं, एक test के basis पर multiple companies में job opportunity मिल जाती है, जो कि बहुत अच्छी बात है, यहाँ आपको salary package भी बहुत अच्छा provide किया जाता है, यहाँ आपको test structure, partner companies and सभी चीज़े दिखने मिल जाती है, multiple test reports यह त इसके regarding कोई doubt होता है, तो आप मुझे नीचे comment section में पूछ सकते हो, अब बात कर लेता हम Tata Alexis के off campus drive opportunity के बारे में, जैसे के आप देख सकते हो, यहाँ पर fields दिखने मिल जाती है, जैसे के computer science, electrical and electronics, electronics and communication, information science, cyber security, data science, artificial intelligence, machine learning, इस तरह से बहुत सरी आपको यहाँ पर fields दिखने मिल जाती है, तो यहाँ पर आप check out कर सकते हो, आपकी field यहाँ पर eligible है या नहीं है, यहाँ पर देख सकते हो, अगर आपने last six month में Tata Alexis के off campus drive में apply किया था, तो आप यहाँ पर फिर से apply नहीं कर सकते है, अब form कैसे fill up करना है, सबसे पहला आपको अपना year of passing बताना है, कि आप कौ current college, institute का name add करना है, state add करना है, आपका full name add करना है, contact number हो गया, email address हो गया, gender हो गया, date of birth आट करना है, आपका 10 का percentage, 12 का percentage, डिपलोमा का percentage, highest qualification, इस तरह से पूरी details आट करके आपको submit पे click कर देना है, एन इस job role opportunity के लिए apply कर देना है, ओके, तो इस तरह से आप इस opportunity के लिए apply कर सक subscribe कर देना, thank you for watching this youtube video till the end